ये इसीलिए लिखा है कि आपके सामान की रक्षा आपको करनी है, उसकी ज़िम्मेदारी आपकी। हम बस वाले, बस ऑपरेटर्स, हम इसकी रक्षा नहीं कर सकते। किस किस का सामान देखेंगे हम? अपनी बस चलाएं, कंडक्टिंग करें, हैं, टिकट बांटें, आपके सामान की देखभाल करें, वो आप करो, आपका काम है। तो जो नियम बस में लागू होता है वो सारी धरती पे लागू होता है। जैसे बस में हमें अपने सामान की रक्षा स्वयं करनी होती है, ऐसे ही ट्रेन में करनी होती है, ऐसे ही सड़क पे, ऐसे ही बाज़ार में, सब जगह अपने सामान की रक्षा स्वयं करें, दूसरे पे भरोसा नहीं करें। बाज़ार में चलते समय सावधान रहें, आपकी जेब कट सकती है। भीड़ भाड़ वाले इलाके में विशेष सावधान रहें, वहाँ जेब कटती है। चाहे बाज़ार हो, ट्रेन हो या बस हो, जहाँ भी भीड़ अधिक होगी वहाँ जेब कटने की पूरी पूरी संभावना है। इसलिए भीड़ में जाते समय सावधान रहो। <clears throat> तो अपनी सुरक्षा स्वयं रखें और वैसे भी कोशिश करें भीड़ से दूर रहें, वो ज़्यादा अच्छा है। एक बुद्धिमान ने एक वाक्य सुनाया था, मैं आपको सुनाता हूँ कि भीड़ से हमेशा दूर रहना चाहिए, भीड़ से दूर रहना चाहिए। तो मैंने पूछा क्यों? तो बोले भीड़ में ताकत होती है, अक्ल नहीं होती। भीड़ में ताकत होती है। अब पचास आदमी है, सौ आदमी है, भीड़ है पचास सौ आदमियों की, और भीड़ में से किसी ने, एक नेता ने कह दिया इसको मारो, तो सब के सब पीटना शुरू कर देंगे उसको। ये नहीं कोई सोचेगा क्यों मारो। इसलिए कहा भीड़ में ताकत तो होती है, सारे पिल पड़ेंगे उस पर, टूट पड़ेंगे, पर ये कोई नहीं सोचेगा भाई क्यों मारो इसको। इसलिए उसने ये बात बताई कि भीड़ से दूर रहो, भीड़ में ताकत होती है, अकल नहीं होती। और अकल होती है नेता में, उसमें नेता में अकल होती है, वो भीड़ का संचालन करता है। तो भीड़ में सारे पीछे पीछे चलते हैं, उसमें शक्ति तो होती है पर अक्ल नहीं होती। तो उसने बहुत अच्छी बात बताई कि नेता बनो, भीड़ मत बनो, भीड़ का हिस्सा मत बनो और भीड़ से दूर भी रहो, वरना वो खामखा पीट पाट देंगे। तो जब भी भीड़ में जाएं तो सावधान होकर जाएं, कोशिश करें भीड़ से दूर रहें, बच के चलें। मजबूरी हो चलने की तो पूरी सावधानी रखें, सुरक्षा रखें, ऐसी कोई हरकत ना करें भीड़ में जिससे वो खाम खाम ताकत वाले लोग आपके ऊपर इस्तेमाल कर दें ताकत का, हैं, खाम खाम पिटाई शुरू हो जाए, फिर वहाँ जान बचाना मुश्किल है। कई बार मेलों में भगदड़ मच जाती है, जहाँ बड़े बड़े मेले होते हैं ना, कुंभ का मेला, ऐसे ऐसे, तो वहाँ कई बार किसी कारण से वहाँ भगदड़ मच जाती है, भागदौड़ ऐसी हो जाती है बस फिर कोई देखता नहीं है, जो सामने आया सब ऊपर कूद के निकल लेते हैं। कितने लोग उस भीड़ में भगदड़ में दब के मर जाते हैं।
एक बार बताते हैं कहाँ इलाहाबाद में कोई मेला था, कुंभ का मेला था, पुरानी बात है। तो वहाँ किसी कारण से भगदड़ मच गई और ऐसे भागे ऐसे भागे लोग एक दूसरे पर चढ़ चढ़ के कूद कूद गए, कई तो मर गए और इतनी चप्पलें जूते छोड़ छोड़ के भागे जान बचा करके। बताया वो सारी चप्पल जूते इकट्ठे किए तो एक ट्रक भर गया, इतनी जूते चप्पल वहाँ छोड़ छोड़ के भाग गए लोग अपनी जान बचाने के लिए। तो ये प्रासंगिक बात थी, भीड़ से दूर रहें, अपने सामान की रक्षा स्वयं करें, सौ प्रतिशत दूसरे का भरोसा न करें। आप जितना काम अपना खुद करेंगे, अपनी बुद्धिमत्ता से, अपनी सावधानी से, अपनी अकल से, अपने हाथ से जितना अधिक से अधिक काम करेंगे उतना अधिक से अधिक सुखी रहेंगे। और जितना दूसरे के भरोसे छोड़ेंगे काम, भाई चलो ये काम ये कर देगा, ये काम ये व्यक्ति कर देगा, ये काम ये व्यक्ति कर देगा, जितना जितना काम दूसरों के भरोसे छोड़ देंगे उतना उतना आपको हानि, संशय, चिंता, तनाव, टेंशन, दुख भोगना पड़ेगा। इसके पीछे भी एक रहस्य है, क्यों ऐसा है? इसका रहस्य ये है, <clears throat> आप सुख चाहते हैं, हाँ या ना? सुख चाहते हैं। कितने परसेंट सुख चाहते हैं? सौ परसेंट। अब सौ परसेंट सुख कैसे मिलेगा? जब कोई काम सौ परसेंट आपकी इच्छा से हो, जैसा आप चाहते हैं वैसा हो, जैसा आपकी इच्छा है, जैसी आपकी योजना है, जैसी आपकी रुचि है, यदि वो काम सौ परसेंट वैसा हो तो आपको पूरा सुख मिलेगा। यदि जैसा आप चाहते हैं वो काम सौ परसेंट वैसा नहीं हुआ, अस्सी परसेंट वैसा हुआ आपकी इच्छा अनुकूल, और बीस परसेंट आपकी इच्छा के विरुद्ध हुआ, तो आपको जितना बीस परसेंट अनुकूल नहीं हुआ, विरुद्ध हुआ, उतना आपको दुख भोगना पड़ेगा। हाँ या ना? तो ये एक सिद्धांत हो गया। जितना जितना कोई कार्य जितने प्रतिशत हमारी इच्छा अनुकूल होता है उतने प्रतिशत हमको उससे सुख मिलेगा, और जितने प्रतिशत हमारी इच्छा के विरुद्ध होगा उतना हमें दुख भोगना पड़ेगा। ये नियम समझ में आ गया? आ गया। अब मैं जो काम चाहता हूँ, ये काम इस तरह से होना चाहिए, मेरी इच्छा ऐसी है, तो मेरी इच्छा सौ परसेंट मैं ही समझता हूँ या दूसरा भी समझता है? मैं ही समझता हूँ। मेरी इच्छा सौ परसेंट कैसी है वो तो मैं ही जानता हूँ, दूसरा जानता ही नहीं। तो उस काम को मैं ही करूँगा तो वो सौ परसेंट मेरी इच्छा अनुकूल होगा।
अगर मैं अपना काम स्वयं करूँगा तो मुझे पता है ना ये काम मुझे किस क्वालिटी का, किस टाइम में, कितने टाइम पर कैसा चाहिए, वो तो मुझे ही पता है। तो मैं अपनी इच्छा से, अपनी बुद्धिमत्ता से, चतुराई से, सावधानी से वो काम सौ प्रतिशत अपनी इच्छा अनुकूल कर सकता हूँ। और यदि वो सौ परसेंट मेरी इच्छा अनुकूल हुआ तो मुझे सुख मिलेगा। अब मैं दूसरे को समझाऊंगा, भाई ये काम ऐसा कर लाओ, चलो आप बाज़ार जा रहे हैं, मेरे लिए ये सामान ले आना। हम्म? तो <clears throat> अब मुझे उसको समझाना पड़ेगा कि मुझे ये सामान किस तरह का चाहिए, किस क्वालिटी का चाहिए, किस साइज़ का चाहिए, कितना ड्यूरेबल होना चाहिए, कितना ये टिकना चाहिए लंबा। तो मैं उसको समझाऊंगा, भाई आप जा रहे हो तो मेरा ये काम करते आना, अच्छा ये लाना, सेफ्टी रेजर ले आना, इस कंपनी का लाना, इस मॉडल का लाना है, इस साइज़ का लाना, इस भाव का लाना। अब मुझे सारी बात समझानी पड़ेगी। अब उसकी क्या गारंटी है जैसा मैं चाहता हूँ वो समझेगा? कोई गारंटी नहीं है। मैंने कहा फलानी कंपनी का लाना, वो दूसरी ले आया। मैंने कहा इस भाव का लाना, वो दूसरा ले आया। इस क्वालिटी का लाना, वो और ले आया। मैंने कहा अच्छा ब्लेड इसका इस तरह से लाना, वो दूसरा ले आया। अब बोलो <laughs> मेरा काम नहीं हुआ ना। तो जितना वो काम बिगाड़ेगा उतना मुझे परेशानी। अब फिर उसको बोलना पड़ेगा कि तुम ठीक नहीं लाए, जाओ दोबारा लेके आओ। फिर एक बार दोबारा धक्का खाना पड़ेगा, उसको भी धक्का खाना पड़ेगा और मेरा भी काम बिगड़ा, मुझे टाइम पर चीज़ नहीं मिली, जैसी मैं चाहता हूँ वैसी नहीं मिली। फिर मैंने दूसरी बार समझाया, वो दूसरी बार फिर गया, फिर भी ठीक नहीं लाया, फिर उल्टी सीधी ले आया। अब बताओ, जितनी जितना जितना मैं दूसरे के भरोसे वो काम छोड़ूंगा उतना उतना मुझे कष्ट बढ़ेगा। तो इतना झंझट पालने से अच्छा है ना खुद ही जाके ले आओ। तो खुद जाऊंगा तो कम कष्ट होगा और दूसरे को बताऊंगा समझाऊंगा तो ज़्यादा होगा। तो बुद्धिमत्ता ये कहती है ऐसा काम करो जिसमें स्वयं कष्ट उठा लो, थोड़ा कष्ट उठा लो और ज़्यादा सुख भोगो। इस कारण से मैं अपनी शॉपिंग खुद करता हूँ। <laughs> मुझे जो सामान लाना होता है अस्सी नब्बे प्रतिशत मेरी शॉपिंग मैं खुद करता हूँ, दूसरों को नहीं देता, क्योंकि वो समस्या यही खड़ी करते हैं। पच्चीस तीस साल पहले मैंने एक व्यक्ति को रोजड से फ़ोन किया अहमदाबाद। मैंने कहा भैया मुझे दिल्ली जाना है, मेरी टिकट बुक करा देना ट्रेन की, अहमदाबाद से दिल्ली की। तो उसको फ़ोन पे लिखवा दिया, वहाँ से सत्तर किलोमीटर कौन जाए एक टिकट बुक करने के लिए। तो मैंने फ़ोन पे लिखवा दिया कि छब्बीस तारीख की, छब्बीस मई की ये टिकट दिल्ली की करा दो मेरी, और इस क्लास में कराना, इस कोच में, सेकंड एसी कोच में करा देना। बोला ठीक है।
थर्ड एसी था या जो भी था, मैंने उसको कोच बता दिया कि इस कोच में करा देना। डेट लिखवा दी, ट्रेन का नाम भी लिखवाया, नंबर लिखवाया पूरा, कि कहीं गड़बड़ ना करे। तो Ashram express train number two nine one five जो जो भी था वो सारा उसको लिखवा दिया। फिर टिकट हो गई तो शाम को उसने मुझे फ़ोन किया, गुरुजी टिकट हो गई। मैंने कहा कहाँ है टिकट? बोला मेरे पास है। मैंने कहा ज़रा टिकट देख के बताओ क्या विवरण है, कौन सी तारीख की है? बोला अट्ठाईस तारीख की। मैंने कहा कर दिया ना घोटाला। <laughs> मैंने छब्बीस की बोली थी और करवाई अट्ठाईस की। अच्छा फिर और पूछा कौन सी ट्रेन का नाम क्या है? नाम है आश्रम एक्सप्रेस। ट्रेन नंबर ये नंबर है। कहाँ से कहाँ तक है? अहमदाबाद से दिल्ली। कौन सा कोच है? फलाना कोच है। और तो सब ठीक था, पर डेट डेट गलत थी। <clears throat> मैंने छब्बीस मई की मंगाई, उसने अट्ठाईस मई की करी। मैंने कहा भाई ये तो गड़बड़ है, टिकट तो ठीक नहीं बनी। फिर मैंने पूछा आप खुद गए थे टिकट कराने? बोले ना। <laughs> पकड़ गया ना, पकड़ा गया ना। तो मैंने कहा किसको भेजा था? बोले नौकर को। मैंने कहा बस नौकर तो ऐसे ही करेगा, उसमें बेचारे में इतनी बुद्धि कहाँ होती है, तो लापरवाही तो करते ही है। तो डेट लिखते समय उसने छब्बीस बोली होगी और उसने नौकर ने लिखी अट्ठाईस, वो बना दी टिकट। तो वो दिन और आज का दिन, उसके बाद मैंने किसी से टिकट बुक नहीं करवाई, उसके बाद मैं खुद ही कराता हूँ। फिर मैं खुद अहमदाबाद जाता था जब प्रवचन देने प्रचार के लिए, तो उससे एक आध घंटा पहले निकल लेता था। तो पहले स्टेशन पे जाके टिकट बुक करता लाइन में लग करके, और उसके बाद फिर मैं अपना प्रवचन प्रचार करता था। तो फिर तब से मैंने दूसरों से ये काम बंद करवा दिया। ये उल्टी सीधी टिकट बनाते हैं, फिर मुझे डबल धक्का खाना पड़ता है, तो मैं खुद ही क्यों ना करा लूँ। ना तो समझाने में टाइम ख़राब होगा मेरा, और ना वो उल्टी सीधी टिकट बनेगी, ना मुझे फिर परेशान होना पड़ेगा। अपना काम खुद ही करो। इसलिए मैं अपने सारे काम, अब भी मैं ट्रेन की टिकट, फ्लाइट की टिकट जो भी बनाता हूँ खुद बनाता हूँ। तो तब इंटरनेट नहीं था, तो वहाँ लाइन में लग के करना पड़ता था, तो तब ऐसे कराता था टिकटें। फिर जब ये इंटरनेट शुरू हो गया तो फिर सुविधा हो गई, कंप्यूटर से बुक करने लगे। फिर मोबाइल फ़ोन आ गया तो फिर उससे बुक करने लगे। तो मैं अपनी सारी यात्राएं, टिकटें सारी खुद करता हूँ, और भी शॉपिंग का काम भी अस्सी नब्बे परसेंट खुद करता हूँ। जहाँ ऐसा लगता है कि ये काम अब बिगड़ नहीं सकता, इसमें बिगड़ने का कोई चांस छोड़ा ही नहीं मैंने, तो वहाँ कभी-कभी दूसरे को पाँच सात परसेंट कुछ काम दे देता हूँ, भाई आप जा रहे हो तो ये चीज़ लेते आना। तो बस वहाँ जहाँ पर मतलब गलती की संभावना ना जैसी हो उतना ही देता हूँ, बाकी तो मैं खुद ही करता हूँ। तो यही बात सबको समझनी चाहिए। ऋषि लोग ये बताते हैं, महर्षि मनु जी ने कहा है, सर्वम आत्मवशम सुखम। जितना काम अपना आप खुद करेंगे उतने ज़्यादा सुखी। ये महर्षि मनु से सीखा और उस घटना से भी सीखा, दोनों बातें।
और यह सर्वम आत्मवशम सुखम सर्वम परवशम दुखम। जितना भी हम दूसरे के अधीन होंगे, पराधीन होंगे, उतना ही हमें दुख भोगना पड़ेगा। तो अधिकतम अपना कार्य स्वयं करें, अपनी इच्छा अनुकूल करेंगे, बुद्धिमत्ता से करेंगे, बात को ठीक समझ के करेंगे, उतने ज़्यादा सुखी रहेंगे। तो इसलिए कह रहे हैं ये विद्या और अविद्या को ठीक से समझें, तो आत्मा के बारे में ठीक से समझें, सौ परसेंट भरोसा नहीं करना, वो सारी व्याख्या मैं कर दी, उसको याद कर लीजिएगा। ऐसे ही जो प्रकृति है, सांसारिक पदार्थ हैं, इनके बारे में भी अविद्या बहुत है लोगों में। खूब धन जमा करते हैं, खूब धन कमाते हैं, दिन रात लगे हैं पैसे कमाने में, हाँ या ना? क्या सोचते हैं, हम सारी संपत्ति साथ ले जाएंगे। <laughs> जाएगी साथ? नहीं जाएगी। पर वो यही सोच के कमा रहे हैं कि हम खूब पैसे कमाएंगे, खूब मज़े करेंगे और जितनी संपत्ति अधिक होगी उतने ज़्यादा सुखी रहेंगे। ये अविद्या है। अधिक संपत्ति अधिक सुख नहीं देती। जितनी आवश्यकता है उतनी संपत्ति कमाओ, उतना धन कमाओ, उतने वस्तुएं रखो, उतने साधन रखो, जितनी वस्तुएं आपको आवश्यक हैं जीवन रक्षा के लिए, बस। <clears throat> जब आपके पास ये साधन, संपत्ति, वस्तुएं, पैसा, रुपया जो भी आवश्यकता से अधिक बढ़ेगा, बस वहीं से वो दुख देना शुरू करेगा। आवश्यकता से अधिक ना पैसा, ना ज़मीन, ना संपत्ति, ना मकान, ना मोटर गाड़ी, कुछ भी नहीं रखना। जितनी आवश्यकता है उतना ज़रूर रखें, आवश्यकता से कम भी नहीं होना चाहिए। यदि आवश्यकता से भी कम रहा तो भी परेशानी। खाने को चार रोटी चाहिए, मिलती है दो, तो भी दिक्कत है। और चार चाहिए और छः खाई तो भी परेशानी, दो फालतू खाई वो दुख देंगी आपको। तो रोटी आपको कितनी रोटी सुख देगी, जितनी आपको भूख है उतनी खाओ। चार की भूख है तो चार खाओ, वो रोटी आपको सुख देगी। दो खाई, तीन खाई तो भी परेशानी, पाँच छः खाई तो भी परेशानी। तो ये मोटा सा उदाहरण है रोटी का। ऐसे ही जितनी आवश्यकता है उतने कपड़े पहनो। जैसा मौसम है, ठंड हो तो ठंड के हिसाब से गर्म कपड़े भी पहनो, और अब ठंड चली गई, गर्मी शुरू हो रही है, उस हिसाब से कपड़े बदलो, उतने गर्म कपड़े छोड़ो। दिसंबर जनवरी में रज़ाई चाहिए, अब तो रज़ाई नहीं चाहिए, अब तापमान कम हो गया, ठंड का कम हो गया, गर्मी बढ़ गई, तो छोटे मोटे कंबल से काम चल रहा है। आगे चलकर गर्मी और बढ़ेगी, फिर कंबल की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, अपना एक सिंपल चादर से ही काम चल जाएगा। तो वस्तुएं भी और भोजन भी और संपत्ति भी और पैसा भी और जो भी सारे साधन जितने आवश्यक हैं उतने भी नहीं मिले तो भी दिक्कत होएगी, दुख होगा, और मात्रा से अधिक हो गए तो भी दुख देंगे। उनको पहले तो इतना कमाओ, कमाने में समय शक्ति बस खर्च करनी पड़ेगी सारी।
फिर उसके बाद उनकी रक्षा करो। अर्जन, रक्षण, क्षय, संग, हिंसा, पांच दोष दिखाए थे अपरिग्रह में, वो परिग्रह में पांच दोष दिखाए थे। तो इसलिए सब ऋषि लोग यही बताते हैं, अधिक कमाने में मेहनत बहुत करनी पड़ेगी, समय खर्च होगा, उसकी रक्षा करनी पड़ेगी, और खाने पीने की आदत पड़ गई तो कल को जब वस्तुएं नहीं मिलेंगी, कम पड़ गई, तब परेशानी होगी, तब संस्कार दुख तंग करेगा। तो इस प्रकार से आवश्यकता से अधिक भी ना करें, कम भी ना करें, माप तोल करके करें। तो जो लोगों को ये अविद्या है कि बहुत संपत्ति हमें बहुत ज़्यादा सुख देगी, वो भ्रांति है, वो अविद्या है। ज़्यादा सुख नहीं देगी बल्कि टेंशन बढ़ाएगी, परेशान करेगी, न पढ़ने का समय मिलेगा, न ध्यान करने का, न सेवा का, न परोपकार का, सारा समय और शक्ति पैसे कमाने में ही चली जाएगी। न तो व्यक्ति ठीक से जी पाएगा, खा पी पाए, न खा पी सकेगा, न भोग सकेगा, और न कोई वो परोपकार कर सकेगा, न ध्यान कर सकेगा, कुछ नहीं कर पाएगा। इसलिए अविद्या से बचकर चलें। इस पर थोड़ी और चर्चा है, वो कल करेंगे, समय पूरा हो रहा है, आज यहीं इतना ही विराम देते हैं। ओम का उच्चारण करेंगे। ओम सर्वेभ्यो नमः।
सर्वेभ्यो नमः।
सबको सादर नमस्ते जी।
सबको सादर नमस्ते।
धन्यवाद।